हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Pabbly Hindi पे। तो आज की हमारे इस वीडियो का टॉपिक है जूम रजिस्ट्रेंट्स को ऑटोमेटिकली WhatsApp पर इनविटेशन सेंड करें। यानी कि हम चाहते हैं कि जब भी हमारे Zoom मीटिंग में एक न्यू रजिस्ट्रेंट ऐड हो तो ऑटोमेटिकली हम उस न्यू रजिस्ट्रेंट को एक WhatsApp मैसेज सेंड करें। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए दोस्तों कि मैं कोई मोटिवेशनल स्पीकर हूँ जो कि सेल्फ मोटिवेशन पे एक सेशन कंडक्ट करना चाहता है Zoom मीटिंग पे। तो मैंने एक Zoom मीटिंग शेड्यूल की और साथ ही साथ उसके रजिस्ट्रेशन की जो लिंक्स थी उसे शेयर कर दिया अपने यूजर्स के साथ, ताकि जो भी यूजर्स मेरे साथ ये Zoom मीटिंग ज्वाइन करना चाहते हैं उस लिंक के थ्रू रजिस्टर कर सके। लेकिन मैं चाहता था कि जो भी यूजर्स उस लिंक के थ्रू रजिस्टर कर रहे हैं उन सभी यूजर्स को मैं एक WhatsApp मैसेज सेंड करूं, जिसमें कि उस मीटिंग का एक टॉपिक, उसकी डेट एंड टाइम, साथ ही साथ उसकी ज्वाइनिंग लिंक सेंड हो। तो क्योंकि यूजर्स बहुत सारे थे तो ये काफ़ी मुश्किल और टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होता अगर मैं मैनुअली सभी यूजर्स को एक एक करके WhatsApp मैसेज सेंड करता। तो मैंने यहाँ पे एक सॉल्यूशन ढूंढा एक ऑटोमेशन के रूप में। कैसा ऑटोमेशन? एस एक इस तरीके का ऑटोमेशन जिसके हेल्प से जब भी हमारे Zoom मीटिंग में एक न्यू रजिस्ट्रेंट ऐड होता तो ऑटोमेटिकली उस न्यू रजिस्ट्रेंट को हम एक WhatsApp मैसेज सेंड कर देते हैं। लेकिन इसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम थी, वो ये कि Zoom और WhatsApp इन दोनों का ही आपस में कोई डायरेक्ट लिंक, कोई नेटिव इंटीग्रेशन नहीं है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आज हम जिस सॉफ्टवेयर का यूज करेंगे उसका नाम है Pabbly Connect. Pabbly Connect basically एक ऑटोमेशन एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है जिसकी हेल्प से हम Zoom और WhatsApp इन दोनों को ही आपस में लिंक करेंगे, आपस में इंटीग्रेट करेंगे ताकि हम ये ऑटोमेशन सेटअप कर सके। और दोस्तों, इस ऑटोमेशन के घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस ऑटोमेशन को सेटअप करने के लिए जो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं आपको किसी भी तरीके की कोडिंग या प्रोग्रामिंग नॉलेज का आना ज़रूरी नहीं है। एक नॉन टेक्निकल यूजर भी इस पूरे ऑटोमेशन को बहुत ही इजीली सेटअप कर सकता है। तो चलिए देखते हैं हम इस ऑटोमेशन का एक रियल टाइम एग्जाम्पल। कट कर।
तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने एक मीटिंग शेड्यूल कर दी है जिसका टॉपिक है सेल्फ मोटिवेशन सेशन और इसका टाइम है twenty seven August twenty twenty one five thirty P M. और साथ ही साथ यहाँ पे है उस मीटिंग की रजिस्ट्रेशन लिंक, यानी कि जो भी यूज़र्स इस मीटिंग के लिए रजिस्टर करना चाहते हैं वो इस लिंक के थ्रू रजिस्टर कर सकते हैं। तो हम इस लिंक को करते हैं एक न्यू टैब में ओपन। तो यहाँ पे हमें ये कुछ डिटेल्स पूछ रहा है। अब जब भी कोई यूज़र इस लिंक के थ्रू इन सभी डिटेल्स को फिल करके यहाँ रजिस्टर करेगा तो ऑटोमेटिकली उस यूज़र के WhatsApp नंबर पे एक मैसेज सेंड हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे इन डिटेल्स को फिल करके हम इसे एक बार टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे ऑलरेडी कुछ डिटेल्स फिल्ड है, मैं यहाँ पे एड्रेस को ऑटो फिल कर लेता हूँ एंड मोबाइल नंबर एंड यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ रजिस्टर पे।
तो यहाँ पे हमने इस मीटिंग के लिए सक्सेसफुली रजिस्टर कर लिया है, यानी कि इस मीटिंग में एक नया रजिस्ट्रेंट ऐड हो गया है। तो चलिए चलते हैं उसका एंटर किए गए मोबाइल नंबर के WhatsApp अकाउंट पे और वहाँ चल के देखते हैं कि हमें वहाँ पे क्या WhatsApp मैसेज रिसीव हुआ है। तो यहाँ पे ओपन है हमारे पास वो WhatsApp अकाउंट। तो जी हाँ दोस्तों, हम यहाँ देख सकते हैं यहाँ हमें एक WhatsApp मैसेज रिसीव हुआ है जो कहता है हेलो आकाश बिलकर, यानी कि रजिस्टर करने वाले यूज़र का name, Pabbly team is inviting you to a scheduled meeting, topic self motivation session, date and time eight twenty seven twenty seven of August twenty twenty one five thirty P M with the joining link. तो आप सोच रहे होंगे दोस्तों कि ये मैंने कैसे किया, कैसे मैंने अपनी Zoom मीटिंग के लिए रजिस्टर करने वाले यूज़र को ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में एक WhatsApp मैसेज सेंड कर दिया। तो मैं आपको बता दूं, ये पूरा प्रोसेस, ये पूरा ऑटोमेशन मैंने सेटअप किया है तीन सिंपल स्टेप्स में, जिसमें हमारा फर्स्ट स्टेप है connect Zoom to Pabbly Connect with the help of webhook URL. यानी कि सबसे पहले हम जाएंगे Pabbly Connect में और वहां से मिले एक वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हम अपने Zoom अकाउंट और Pabbly Connect इन दोनों को ही आपस में लिंक करेंगे, आपस में कनेक्ट करेंगे। फिर आती है हमारी सेकेंड स्टेप जो है collect the data from Zoom in Pabbly Connect. तो हमारी सेकेंड स्टेप के लिए हम जाएंगे अपने Zoom अकाउंट पे और वहाँ पे एक टेस्ट यूज़र, एक टेस्ट रजिस्ट्रेंट ऐड करेंगे, यानी कि उस रजिस्ट्रेशन लिंक के थ्रू एक यूज़र के डिटेल्स ऐड करेंगे, एक यूज़र के डिटेल्स फिल करके उस मीटिंग के लिए रजिस्टर करेंगे, ताकि उस रजिस्ट्रेशन की जो डिटेल्स है उसे हम अपने Pabbly Connect अकाउंट में कलेक्ट कर सके, रिसीव कर सके। फिर आती है हमारी थर्ड और फाइनल स्टेप जो है send the same data to Wati for sending messages from WhatsApp. तो दोस्तों WhatsApp हमें डायरेक्टली मैसेज सेंड करने की परमिशन नहीं देता, इसलिए हम यहाँ पे वाटी का यूज़ करते हैं जो कि WhatsApp की ऑफिशियल एपीआई सॉफ्टवेयर है। तो हमारी थर्ड स्टेप में हम Pabbly Connect में कलेक्ट हुआ डेटा वाटी को सेंड करेंगे ताकि हम वाटी के थ्रू अपने रजिस्ट्रेंट्स को WhatsApp मैसेज सेंड कर सके। तो चलिए चल शुरू करते हैं हमारी फर्स्ट स्टेप और चलते हैं Pabbly Connect पे। तो सबसे पहले हम जाएंगे अपने ब्राउजर में और यहाँ सर्च करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com. Pabbly dot com पे जाते ही हम जाएंगे प्रोडक्ट्स पे और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही ये खुल चुका है हमारे पास Pabbly Connect का लैंडिंग पेज। अब हमें यहाँ दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, पहला है साइन इन, दूसरा है साइन अप फ्री। क्योंकि मेरा Pabbly Connect पे ऑलरेडी अकाउंट है तो मैं करता हूँ साइन इन। आप साइन अप फ्री पे क्लिक करके दो मिनट पे अपना Pabbly Connect पे फ्री अकाउंट बना सकते हैं। इसके बाद हम जाएंगे कनेक्ट पे और क्लिक करेंगे एक्सेस नाउ पे।
एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही ये खुल चुका हमारे पास Pabbly Connect का डैशबोर्ड। यहाँ हम क्लिक करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो पे और देंगे इस वर्कफ्लो को एक नाम। तो मैं इस वर्कफ्लो को नाम देता हूँ Zoom to WhatsApp, Zoom to WhatsApp and click करता हूँ क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही अब हमें यहाँ पे दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, पहला है ट्रिगर, दूसरा है एक्शन। अब आप मुझसे पूछेंगे कि ये ट्रिगर और एक्शंस क्या है। तो ट्रिगर और एक्शन बेसिकली वो दो कॉन्सेप्ट्स है, वो दो प्रिंसिपल्स है जिसकी बेसिस पे ये पूरा ऑटोमेशन काम करता है, जिसमें ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, यानी कि जब ऐसा हो, और एक्शन कहता है डू दिस, यानी कि ऐसा करे, जब ऐसा हो ऐसा करे। तो आज के हमारे इस वीडियो का जो टॉपिक है उसके अकॉर्डिंग जब भी हमारे Zoom मीटिंग में एक न्यू रजिस्ट्रेंट ऐड हो तो ऑटोमेटिकली उस रजिस्ट्रेंट को एक व्हाट्सएप मैसेज सेंड करे। तो पहले चलते हैं हम अपने ट्रिगर विंडो पे और यहाँ पे चूज ऐप्स में सर्च करते हैं आज का हमारा पहला एप्लीकेशन जो है जूम। यहाँ से सिलेक्ट करते हैं जूम को एंड देन ट्रिगर इवेंट में सिलेक्ट करते हैं कॉन्फ़िगर वेबहुक्स। अपना ट्रिगर इवेंट सिलेक्ट करते ही Pabbly Connect ने दे दिया हमें एक वेबहुक यूआरएल। अब इस वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हम अपने Zoom अकाउंट और अपने Pabbly Connect अकाउंट को आपस में लिंक करेंगे, आपस में कनेक्ट करेंगे। लेकिन इस वेबहुक यूआरएल का यूज़ कहाँ करना है ये देखने के लिए चलते हैं हम अपने वापस अपने Zoom अकाउंट पे। तो दोस्तों ये है मेरे Zoom अकाउंट का मैं प्रोफाइल सेक्शन पे आ चुका हूँ। यहाँ पे हमें लेफ्ट साइड पे दिखेंगे कुछ ऑप्शंस, जिसमें कि एडमिन के अंदर दिखेगा हमें एक ऑप्शन जो कि एडवांस्ड का। हम इस एडवांस के ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमें सबसे नीचे एक ऑप्शन दिखेगा इंटीग्रेशंस का। हम क्लिक करेंगे इंटीग्रेशंस पे। इंटीग्रेशन पे क्लिक करते ही यहाँ पे मुझे कुछ एप्लीकेशंस दिखाई दे रहे हैं, लेकिन मैं क्लिक करूंगा go to app market place के ऑप्शन पे। Zoom ऐप मार्केट प्लेस यहाँ पे आते ही दोस्तों यहाँ पे एकदम टॉप पे हमें एक ऑप्शन दिख रहा है जिस पे लिखा है डेवलप। मैं यहाँ पे ड्रॉप डाउन में से डेवलप पे जाके इस ड्रॉप डाउन में से बिल्ट ऐप को सिलेक्ट करता हूँ एंड अपना बिल्ट ऐप पे क्लिक करते ही यहाँ पे हमें कुछ एप्लीकेशंस दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से आज हम जिस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे वो है JWT, जिसका फुल फॉर्म है जेसन वेब टोकन। तो JWT यानी कि जेसन वेब टोकन एक एप्लीकेशन है जिसके थ्रू हम दो एप्लीकेशंस के बीच में, दो अलग-अलग एप्लीकेशंस के बीच में सिक्योरली डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम JWT का यूज़ करेंगे अपने Zoom अकाउंट से अपने Pabbly Connect अकाउंट में डेटा सेंड करने के लिए।
तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, your account already has J W T credentials. मैंने अपने अकाउंट पे जे डब्ल्यू टी क्रेडेंशियल्स पहले से क्रिएट कर लिया है। क्योंकि आप पहली बार करेंगे तो कुछ ऐसा ही क्रिएट का बटन आपको यहाँ पे दिखाई देगा व्यू here के बटन की जगह। आप क्लिक करेंगे क्रिएट के बटन पे और वहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करते ही ये आपसे पूछेगा अपने कंपनी का नेम और साथ ही साथ आपका नेम और ईमेल एड्रेस। उन डिटेल्स को फिल करते ही जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ आ जाएंगे ऐप क्रेडेंशियल्स के इस विंडो पे। सिमिलर कुछ ऐसे ही विंडो दिखाई देगी आपको। और यहाँ पे आने के बाद हम यहाँ जाएंगे ऐप क्रेडेंशियल्स के नीचे दिए गए ऑप्शन फीचर्स पे और क्लिक करेंगे। फीचर्स पे क्लिक करते ही यहाँ पे इवेंट सब्सक्रिप्शन, ये जो ऑप्शन है ये यहाँ पे कुछ आपको इस तरीके से दिखाई देगा। Just a second, event subscription off की तरह दिखाई देगा। इसे आप यहाँ से एक बार टर्न ऑन करें एंड then यहाँ पे क्लिक करें ऐड न्यू इवेंट सब्सक्रिप्शंस पे। इसके बाद ये मुझसे पूछ रहा है सब्सक्रिप्शन का नेम, तो मैं इसे नेम देता हूँ Zoom to WhatsApp and then ये मुझसे पूछ रहा है इवेंट नोटिफिकेशन का एंड पॉइंट यूआरएल। तो दोस्तों आपको याद होगा कि Pabbly Connect ने हमें एक वेबहुक यूआरएल दिया था, तो हम Pabbly Connect से इस सेम वेबहुक यूआरएल को कॉपी करते हैं क्योंकि यही होगा हमारा Zoom मीटिंग का, Zoom का इवेंट नोटिफिकेशन का एंड पॉइंट यूआरएल। तो इस एंड पॉइंट यूआरएल के कॉलम में हम उस सेम वेबहुक यूआरएल को करते हैं पेस्ट एंड then ये आखिरी में मुझसे पूछ रहा है इवेंट टाइप। तो ये हमसे पूछ रहा है कि किस तरीके के इवेंट के लिए, कौन से इवेंट होने पर Zoom Pabbly Connect को डेटा सेंड करे। तो हम क्लिक करेंगे ऐड इवेंट्स पे। क्योंकि हम मीटिंग से रिलेटेड डेटा चाहते हैं तो हम जाएंगे मीटिंग्स पे एंड then scroll down करेंगे meeting registration has been created, यानी कि जब भी कोई Zoom मीटिंग के लिए एक नया रजिस्ट्रेंट क्रिएट हो तो उसकी डिटेल्स Zoom Pabbly Connect को सेंड करे। तो इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद हम क्लिक करेंगे डन पे एंड then हम करेंगे इस पूरे सब्सक्रिप्शन को एक बार सेव। तो यहाँ पे हम देख सकेंगे कि यहाँ पे एक इवेंट सब्सक्रिप्शन क्रिएट हो गया है Zoom टू WhatsApp नेम का, और क्लिक करेंगे हम कंटिन्यू पे। तो हमारा ऐप भी, आपको भी कुछ इसी तरीका का नोटिफिकेशन दिखेगा कि हमारा जो ऐप है वो एक्टिवेट हो गया है हमारे अकाउंट पे। यानी कि यहाँ पे दोस्तों हमारा जो पहला स्टेप था, जो था हमने Zoom अकाउंट और Pabbly Connect अकाउंट को एक वेबहुक यूआरएल के थ्रू कनेक्ट करने का, लिंक करने का, वो होता है कंप्लीट। इसके बाद दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं अपनी सेकंड स्टेप पे, जो कि है Zoom से अपने रजिस्ट्रेंट्स का जो डेटा है उसे Pabbly Connect को सेंड करना। तो उसके लिए हम एक बार चलते हैं Zoom मीटिंग पे, zoom dot U S slash meeting, Zoom meeting के अपने पेज पे। तो मेरे Zoom अकाउंट का मीटिंग्स का पेज है और यहाँ पे मैं शेड्यूल करता हूँ एक न्यू मीटिंग, जिसे मैं नाम देता हूँ सेल्फ मोटिवेशन and self discipline. तो मैंने यहाँ पे एक मीटिंग शेड्यूल कर रहा हूँ self motivation and self discipline के नाम की, जो कि होगी twenty seventh of August twenty twenty one पे। एंड इसका हम टाइम सेलेक्ट कर लेते हैं टू पी एम को। एक घंटे की ये मीटिंग होगी और इस मीटिंग को ज्वाइन करने के लिए रजिस्ट्रेशन करना रिक्वायर्ड होगा। ये स्टेप काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि इस, इसी स्टेप के थ्रू यानी कि रजिस्ट्रेशन को रिक्वायर्ड सेलेक्ट करने के बाद ही हम हमारी मीटिंग के लिए कोई यूजर्स रजिस्टर कर पाएंगे। एंड देन वीडियो पे जाके हम होस्ट और पार्टिसिपेंट्स इन दोनों के ही ऑप्शन को ऑन करते हैं and then we are done. हम यहाँ क्लिक करते हैं सेव पे और शेड्यूल करते हैं twenty seventh of August twenty twenty one को दो बजे के लिए एक मीटिंग। इसके बाद यहाँ हमें नीचे देखेंगे कि हमें यहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन लिंक मिलती है, जो कि हमारे इस मीटिंग के लिए रजिस्टर करने के लिए, यूज़र्स को रजिस्टर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसे हम एक न्यू टैब में ओपन करते हैं तो हमें यहाँ पे दिखाई देंगे कुछ फील्ड्स, जो कि है first name, last name, email और कंफर्म ईमेल एड्रेस। तो दोस्तों ये फील्ड्स जो है, ये जो डिटेल्स है, ये सफिशिएंट नहीं है। मैं चाहता हूँ कि मेरे रजिस्ट्रेंट्स कुछ और डिटेल्स के साथ साइन अप करें और साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट डिटेल्स जो कि है उनका फ़ोन नंबर, जिस पे हम व्हाट्सएप मैसेज सेंड करना चाहते हैं, वो फील्ड भी मैं यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ। तो एक बार वापस चलते हैं अपने जूम मीटिंग के मीटिंग पेज पे और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करके हमें एक ऑप्शन दिखाई देगा रजिस्ट्रेशन ऑप्शंस, जिस पे लिखा हुआ है ऑटोमेटिकली अप्रूव्ड। इसके सामने दिए एडिट बटन पे हम एक बार क्लिक करेंगे। एडिट बटन पे क्लिक करते ही हम जाएंगे क्वेश्चंस के टैब पे और यहाँ पे हमें कई सारे क्वेश्चंस दिखाई दे रहे हैं। अब हम इनमें से उन क्वेश्चंस को सिलेक्ट कर लेते हैं जिसे हम ऐड करना चाहते हैं अपने जूम मीटिंग के रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे, रजिस्ट्रेशन के पेज पे। तो मैं चाहता हूँ कि यूज़र्स अपने एड्रेस, अपनी सिटी, अपनी country, postal code, state and साथ साथ फ़ोन नंबर, इन सभी फील्ड्स का डिटेल्स को एंटर करें और फिर इस मीटिंग के लिए रजिस्टर करें। और इन सभी डिटेल्स को फिल करना मैंडेटरी है, ज़रूरी है। तो इन सभी रिक्वायर्ड फील्ड्स का जो ये जो कॉलम है, ये इन सबको मैं करता हूँ सिलेक्ट। तो अपने रिक्वायर्ड फील्ड्स के डालने के बाद, ऐड करने के बाद रजिस्ट्रेशन फॉर्म में हम यहाँ पे क्लिक करते हैं सेव ऑल पे एंड फिर से इस रजिस्ट्रेशन को लिंक, रजिस्ट्रेशन लिंक को एक बार ओपन करते हैं न्यू टैब पे। तो इस लिंक पे हम चलते हैं। तो अब आप देख सकेंगे दोस्तों, जो कि मीटिंग के रजिस्ट्रेशन फॉर्म की जो लिंक थी, जो कुछ पहले इस तरीके की थी, उसमें अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कुछ और डिटेल्स, कुछ और कॉलम्स ऐड करने के बाद वो कुछ इस तरीके की दिखाई देती है, जिसमें हम यूज़र से उससे उसका first name, last name, email address, confirm email address, उसका address, city, country, postal code, state और साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट फ़ोन नंबर मांग रहे हैं इस मीटिंग के लिए रजिस्टर करने के लिए।
तो यहाँ पे दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एक टेस्ट यूज़र, एक टेस्ट डेटा सबमिट करेंगे एक यूज़र के डिटेल्स के साथ, हम यहाँ पे रजिस्टर करेंगे इस मीटिंग के लिए, ताकि इस रजिस्ट्रेशन की जो डिटेल्स है, इसका जो डेटा है, हम अपने Pabbly Connect अकाउंट में कलेक्ट कर सके। क्योंकि जैसा कि हम अपने Pabbly Connect अकाउंट पर देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स का। तो यहाँ पे बेसिकली Pabbly Connect इस वेबहुक यूआरएल के थ्रू रिस्पॉन्स यानी कि रिस्पॉन्स डेटा रिसीव करने के लिए वेट कर रहा है। तो इससे हम सेंड करते हैं कुछ डिटेल्स। यहाँ पे हम फर्स्ट नेम में यूज़ करते हैं एक यूज़र, एंटर करते हैं एक यूज़र की डिटेल्स एंड साथ ही साथ बाकी सारी डिटेल्स भी मैं ऑटो फिल करता हूँ और यहाँ पे यूज़र का मोबाइल नंबर जिस पे हम व्हाट्सएप मैसेज सेंड करेंगे। तो यहाँ पे हमने रैंडमली एक टेस्ट यूज़र की डिटेल्स फिल की है इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे और हम क्लिक करते हैं यहाँ पे रजिस्टर पे। तो बेसिकली दोस्तों, यहाँ पे अभी अभी जो हमने जूम मीटिंग शेड्यूल की थी उसके लिए एक रजिस्ट्रेशन, एक यूज़र को रजिस्टर किया है, एक रजिस्ट्रेंट क्रिएट किया है। अब हम चलते हैं अपने Pabbly Connect अकाउंट पे और वहाँ चल के देखते हैं कि क्या हमें वहाँ पे कोई न्यू रजिस्ट्रेंट ऐड हुआ मिलता है या नहीं, यानी कि इस न्यू रजिस्ट्रेंट का जिसका डेटा अभी अभी हमने सबमिट किया है उसका डेटा हमें Pabbly Connect पे रिसीव होता है या नहीं। तो हम आते हैं अपने Pabbly Connect अकाउंट पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप रिस्पॉन्स रिसीव्ड पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें एक न्यू रजिस्ट्रेंट का जो डेटा है उसकी डिटेल्स है रिसीव हो गई है, जिसका फर्स्ट नेम है शिवम, लास्ट नेम है खरे, उसका ईमेल एड्रेस, एड्रेस, बाकी सारी डिटेल्स फ़ोन नंबर के साथ। तो दोस्तों अभी अभी हमने देखा कि जो मीटिंग रजिस्ट्रेंट्स की डिटेल्स हमने फिल करके यहाँ पे इस मीटिंग के लिए शेड्यूल की है, सॉरी इस मीटिंग के लिए उस रजिस्ट्रेंट को रजिस्टर किया है, उसके डिटेल्स ऑटोमेटिकली हमें अपने Pabbly Connect अकाउंट पे रिसीव हो गई है। यानी कि हमारे इस प्रोसेस का, इस ऑटोमेशन को सेटअप करने का जो सेकंड स्टेप था वो भी यहाँ पे होता है कंप्लीट। तो दोस्तों यहाँ पे हमें रिसीव डिटेल्स में एक लिंक भी मिलती है उस जूम मीटिंग के रजिस्ट्रेशन की, यानी कि ज्वाइन लिंक, यानी कि इस लिंक पे क्लिक करके कोई भी यूज़र उस जूम मीटिंग के लिए रजिस्टर ज्वाइन कर सकता है। और यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात है दोस्तों कि जो हमें यहाँ पे मीटिंग की स्टार्ट टाइम मिला है, यानी कि जो रिस्पॉन्स हमें जूम से Pabbly Connect में रिसीव हुआ है, उसका जो मीटिंग का स्टार्ट टाइम है उसका डेट तो सही है, लेकिन टाइम जो है वो 8:30 बता रहा है, लेकिन जो मीटिंग है वो तो एक्चुअली हमने यहाँ पे 2 पी एम की सेटअप की है। तो ये यहाँ पे इसलिए हो रहा है दोस्तों क्योंकि जब जूम हमें डेटा सेंड करता है तो वो उस टाइम को यूटीसी फॉर्मेट में सेंड करता है, उस डेट एंड टाइम को यूटीसी फॉर्मेट में सेंड करता है, यूनिवर्सल फॉर्मेट में सेंड करता है, जो कि होता है यानी कि इंडिया का जो टाइम है वो यूटीसी फॉर्मेट से 5:30 आवर्स आगे चलता है। तो बेसिकली ये जो डेट एंड टाइम है इसे तो हम अपने यूज़र्स को इस तरीके से सेंड नहीं कर सकते। तो पहले हम इस डेट एंड टाइम को कन्वर्ट करेंगे यूटीसी फॉर्मेट से इंडिया के फॉर्मेट में, जो कि है टाइम जोन एशिया कोलकाता। तो हम यहाँ पे जाते हैं एक और स्टेप पे, एक्शन विंडो पे, और यहाँ चूज़ करते हैं डेट टाइम फॉर्मेटर अपने इस डेट और टाइम में हुए चेंजेस को ठीक करने के लिए।
तो हम यहाँ चूज़ करते हैं date, date time formatter, and then इसके बाद अपना सिलेक्ट करते हैं action event format date with time zone, कि हम डेट और साथ साथ टाइम का जो टाइम जोन है उसे फॉर्मेट करते हैं। जो हमें यूटीसी के टाइम यूटीसी टाइम जोन के हिसाब से जो टाइम रिसीव हुआ है इसे करेक्ट करके इंडिया के टाइम जोन यानी कि एशिया कोलकाता पे कन्वर्ट करते हैं। तो हम यहाँ चाहते हैं डेट का फॉर्मेट और टाइम जोन चेंज करना, तो डेट टाइम फॉर्मेटर चूज़ करने के बाद हम यहाँ क्लिक करते हैं कनेक्ट पे, एंड then ये हमसे पूछ रहा है वो डेट एंड टाइम का डेटा जो हमें चेंज करना है। तो यहाँ से दोस्तों इस सेम डेट एंड टाइम को, इस सेम डेटा को, इस सेम वैल्यू को हम मैप करेंगे यहाँ पे नीचे इस फील्ड में, ताकि ऑटोमेटिकली उस फील्ड के रिस्पॉन्स के हिसाब से डेट एंड टाइम चेंज हो जाए। तो सबसे पहले मैपिंग के लिए हम यहाँ पे इस फील्ड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे नीचे जो ड्रॉप डाउन मिला है हमें उसमें से सिलेक्ट करेंगे इस डेट एंड टाइम को। तो start time, payload object start time जो कि है twenty twenty one eight twenty seven T eight thirty Z. तो हम यहाँ से इस वैल्यू को सिलेक्ट करते हैं, सेम वैल्यू जो हमें जूम से Pabbly Connect में रिसीव हुई थी वेबहुक रिस्पॉन्स के थ्रू। और इसके बाद डेट सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ सिलेक्ट करेंगे फ्रॉम टाइम जोन पे यूटीसी, क्योंकि जूम यूटीसी फॉर्मेट है, यूटीसी टाइम जोन के हिसाब से डेट्स एंड टाइम सेंड करता है। इसके बाद दोस्तों ये हमसे पूछ रहा है टू फॉर्मेट, यानी कि इस डेट एंड टाइम को हम किस फॉर्मेट में सेंड कर, कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए दोस्तों कि मैं चाहता हूँ कि मुझे जो डेट एंड टाइम है वो कुछ इस फॉर्मेट में मुझे मिले, तो मैं सिलेक्ट कर लिया अपना ये format and then to time zone. तो एशिया कोलकाता को हम यहाँ पे नीचे इस टू टाइम जोन में सिलेक्ट करते हैं। तो आप चाहे तो यहाँ पे टाइम जोन here पे क्लिक करके अपने रिक्वायर्ड टाइम जोन यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। मुझे यहाँ पे एशिया कोलकाता मिला, मैं इसे करता हूँ कॉपी, यहाँ सर्च करता हूँ Asia Kolkata, Asia Kolkata sorry, and Asia Kolkata को टाइम जोन सिलेक्ट करता हूँ। इसके बाद मैं यहाँ क्लिक करता हूँ save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करते ही यहाँ पे मुझे एग्जैक्ट सही टाइम जो कि था टू पी एम का, जो कि मेरा मीटिंग का टाइम था जो मैंने शेड्यूल की थी टू पी एम को twenty seventh August twenty twenty one पे, यानी कि twenty seventh August twenty twenty one two P M, एकदम exact correct date and time जिस फॉर्मेट में मैं चाहता था उस फॉर्मेट में मुझे रिसीव हो गई है डेट टाइम फॉर्मेटर से। तो अपना डेट एंड टाइम करेक्ट करने के बाद, यानी कि यूटीसी टाइम जोन से अपने डिजायर्ड टाइम जोन यानी कि इंडिया के लिए जैसे मेरे लिए एशिया कोलकाता है उसमें कन्वर्ट करने के बाद आती है हमारी थर्ड और फाइनल स्टेप, जो है इससे पूरे डेटा को, इस पूरे रिस्पॉन्स को अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से वाटी को सेंड करना, ताकि वाटी के थ्रू हम व्हाट्सएप मैसेज सेंड कर सके। तो यहाँ पे एक्शन विंडो में चूज ऐप्स में हम एक बार फिर सर्च करते हैं वाटी।
और एक्शन इवेंट में सिलेक्ट करते हैं सेंड टेम्पलेट मैसेज और क्लिक करते हैं कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही ये मुझसे कह रहा है कनेक्ट वाटी अकाउंट। मैं यहाँ क्लिक करता हूँ ऐड न्यू कनेक्शन पे एंड then ये मुझसे पूछ रहा है मेरा एपीआई एंड पॉइंट और एक्सेस टोकन। तो दोस्तों वाटी जैसे मैं कि मैंने आपको बताया कि व्हाट्सएप का ऑफिशियल एपीआई सॉफ्टवेयर है और वाटी अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे मिलेगा अपने वाटी अकाउंट का अपना यूज़र नेम, पासवर्ड, रजिस्ट्रेशन कैसे होंगे वाटी अकाउंट पे और वाटी अकाउंट से रिलेटेड बाकी सारी डिटेल्स के लिए आप एक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए एक लिंक पे क्लिक करें जिसमें आपको एक वीडियो मिलेगा और जिसमें वाटी से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन, सारी डिटेल्स मेंशन की गई है। तो इस एपीआई एंड पॉइंट और एक्सेस टोकन के लिए हम चलते हैं पहले अपने वाटी अकाउंट पे। तो ये है दोस्तों मेरे वाटी अकाउंट का डैशबोर्ड। यहाँ पे मुझे ब्रॉडकास्ट के राइट साइड पे कुछ ऑप्शन तीन बार दिखाई दे रहे हैं, जिस पे क्लिक करते ही कुछ ऑप्शन दिखाई देते हैं, जिसमें से मैं जाऊंगा एपीआई डॉक्स पे। एपीआई डॉक्स पे जाते ही यहाँ पे हमें दो ऑप्शन दिखाई देते हैं, एक है एक्सेस टोकन और एपीआई एंड पॉइंट। सेम दोनों डिटेल, सेम चीज़ें जो हमें Pabbly Connect ने यहाँ पे मांगी थी। अब अपने वाटी अकाउंट से इस एपीआई एक्सेस टोकन को करते हैं पहले कॉपी और चल के अपने Pabbly Connect पे इसे करते हैं पेस्ट। इसके बाद वापस वाटी पे आके एपीआई एंड पॉइंट को भी करते हैं कॉपी और अपने Pabbly Connect अकाउंट पे यहाँ करते हैं इसे भी पेस्ट। सो इन दोनों डिटेल्स को फिल करने के बाद अपने वाटी अकाउंट से कलेक्ट करने के बाद हम यहाँ क्लिक करेंगे सेव पे। और मैं इस वाटी अकाउंट के डैशबोर्ड पे कैसे गया, कैसे मैंने एक्सेस किया, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगी जिस पे क्लिक करके आपको वाटी के ऊपर सारे इन्फॉर्मेशन, एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो देख सकते हैं। तो अपने Pabbly Connect अकाउंट पे आके जैसे ही हमने अपना वाटी अकाउंट अपने Pabbly Connect अकाउंट के साथ कलेक्ट कनेक्ट किया, उसके बाद हमें यहाँ पे वो कुछ फील्ड्स दे रहा है जो हमसे पहली फील्ड में पूछ रहा है व्हाट्सएप नंबर, यानी कि यूज़र का व्हाट्सएप नंबर जिसे हम सेंड करना चाहते हैं। तो जूम से Pabbly Connect में आई डिटेल्स में हमें रिसीव हुई थी उस मीटिंग रजिस्ट्रेंट की डिटेल्स, जिसमें था उसका फ़ोन नंबर। तो इस सेम नंबर पे, इस सेम व्हाट्सएप नंबर पे हम message send, WhatsApp message send करना चाहते हैं। तो यहाँ से इस सेम नंबर को, इस सेम डेटा को हम फिर एक बार मैप करेंगे यहाँ पे वाटी पे इस व्हाट्सएप नंबर की फील्ड पे। तो मैपिंग हम कैसे करेंगे, सिंपली जैसे हमने पहले की, इस फील्ड पे करेंगे click and then Zoom configure webhooks पे जाके स्क्रॉल डाउन करके यहाँ से ये व्हाट्सएप नंबर, ये नंबर की जो डेटा है, वैल्यू है, इसे सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद ये हमसे पूछ रहा है टेम्पलेट। तो दोस्तों ये टेम्पलेट हमें कहाँ से मिलेगा? तो ये टेम्पलेट हमें मिलेगा अपने वाटी अकाउंट पे जाके। तो वाटी अकाउंट जो है वो हमें डायरेक्टली कुछ भी मैसेज सेंड करने की परमिशन नहीं देता। पहले वाटी अकाउंट पे आके हमें एक न्यू टेम्पलेट मैसेज क्रिएट करके उस मैसेज के टेम्पलेट को फेसबुक, जो कि व्हाट्सएप की पेरेंट कंपनी है, उससे अप्रूव कराना होता है। एंड देन उस टेम्पलेट के अप्रूव होने के बाद ही उस टेम्पलेट के थ्रू हम व्हाट्सएप मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे मेरे वाटी अकाउंट पे कई सारे टेम्पलेट्स हैं, लेकिन जिस टेम्पलेट का अब आज हम यूज़ करेंगे उसका नाम है मीटिंग लिंक। और आप यहाँ देख सकते हैं कि इस टेम्पलेट को मैंने फेसबुक से अप्रूव करा लिया है। तो हम देखते हैं एक बार ये टेम्पलेट कैसा है। तो इस टेम्पलेट का नाम है मीटिंग लिंक। इस टेम्पलेट की कैटेगरी है अपॉइंटमेंट अपडेट और लैंग्वेज है इंग्लिश। हेडर ऑप्शंस, तो यहाँ पे हम सिलेक्ट कर सकते हैं कि जो हमारे टेम्पलेट का जो हेडर है उसमें क्या हम ऐड करना चाहते हैं या नहीं। तो यहाँ पे हमें ऑप्शंस मिलते हैं नन की जगह पे कुछ टेक्स्ट या फिर कुछ मीडिया भी सेंड कर सकते हैं हम इस टेम्पलेट के थ्रू, जैसे कि कोई इमेज, डॉक्यूमेंट या फिर वीडियो। इसके बाद आती है हमारी मैसेज टेम्पलेट की बॉडी, जो कि हमसे कहती है हेलो नेम, यानी कि ये जो नेम की जो फील्ड दिख रही है दोस्तों आपको, ये डबल ब्रैकेट्स के अंदर, ये बेसिकली एक वेरिएबल है। वेरिएबल यानी कि एक बदलने वाली वैल्यू। हम इस टेम्पलेट में इस वेरिएबल को बदल के, इस वेरिएबल को रिप्लेस करके अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कुछ और वैल्यू भी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हेलो की जगह मैं ऐड करना चाहता हूँ मेरे जो जूम रजिस्ट्रेंट है उसका नाम, तो hello name, Pabbly team is inviting you to a scheduled meeting. Topic, यहाँ पे मीटिंग का नेम यानी कि सेम यहाँ भी एक वेरिएबल है, तो यहाँ पे मैं ऐड बदल के इसे वेरिएबल को चेंज करके ऐड करूँगा अपनी मीटिंग का जो टॉपिक होगा उसे, एंड देन मीटिंग की डेट एंड टाइम। साथ ही साथ open this link to join meeting, और मीटिंग को ज्वाइन करने की जो लिंक हमें रिसीव हुई है जूम से Pabbly Connect में, उस लिंक को यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा। तो इन वेरिएबल्स को हम कैसे चेंज करेंगे, कैसे इन वेरिएबल्स की जगह पे अपना रिक्वायर्ड डेटा, अपने रिक्वायर्ड वैल्यूज ऐड करेंगे, ये देखते हैं हम Pabbly Connect में चल के। तो यहाँ से टेम्पलेट्स में से मैं सिलेक्ट कर लूँगा उस टेम्पलेट को जिस पे मैं मैसेज सेंड करना चाहता हूँ, तो जो है मीटिंग लिंक। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कई सारे टेम्पलेट्स हैं, ये सभी वही टेम्पलेट्स है दोस्तों जो मेरे वाटी अकाउंट पे भी एक्चुअली क्रिएटेड है, अप्रूव्ड है। तो यहाँ से हम टेम्पलेट्स में से सिलेक्ट करते हैं मीटिंग लिंक को अपने Pabbly Connect अकाउंट पे, एंड देन देते हैं इस ब्रॉडकास्ट को एक नेम। तो मैं इस ब्रॉडकास्ट को एक नेम देता हूँ self motivation session. Self motivation session दिया है मैंने इस ब्रॉडकास्ट को एक नेम, एंड देन ये मुझसे पूछ रहा है कस्टम पैरामीटर्स। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था दोस्तों कि वाटी में हमें यहाँ पे कुछ वेरिएबल्स मिलते हैं, हम वेरिएबल्स अपने टेम्पलेट्स में ऐड करते हैं ताकि हम उन वेरिएबल्स को बदल के कुछ वैल्यूज़ ऐड कर सके, अपने required value required text add कर सके। तो इन वेरिएबल्स को भी बदलने का एक तरीका होता है जो कि है इस कस्टम पैरामीटर्स में हम देखेंगे। तो यहाँ पे इसके नीचे दिए गए एग्जाम्पल में हम यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास एक टैग है, हम इसे यहाँ से करते हैं कॉपी और यहाँ पे करते हैं पेस्ट कस्टम पैरामीटर्स में, एंड then यहाँ से करते हैं इन नेम्स और वैल्यूज़ के लॉन्ग फील्ड्स को क्लियर सॉरी। तो यहाँ पे दोस्तों ये हमसे पूछ रहा है नेम, तो इस नेम का जो इस ब्रैकेट के अंदर, इस टैग के अंदर ये जो नेम है, यहाँ पे हमें एंटर करना है इन डबल कोट्स के अंदर अपने वेरिएबल का नेम जिसको हम बदलना चाहते हैं। तो यहाँ पे मेरा पहला वेरिएबल है जिसका नाम टाइटल है, जिसका नेम है नेम। तो मैं इस नेम को बदलना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे अपना डालूंगा वेरिएबल का नेम जो कि है नेम, और मैं चाहता हूँ कि इस वेरिएबल नेम को बदल के यहाँ पे ऐड हो जाए रजिस्टर करने वाले यूज़र का, यानी कि मेरे जूम मीटिंग के रजिस्ट्रेंट का नेम। तो जो रिस्पॉन्स हमें रिसीव हुआ था जूम से Pabbly Connect में, उसमें हमें रिसीव हुआ था फर्स्ट नेम और लास्ट नेम हमारे रजिस्ट्रेंट्स का। तो यहाँ से सेम नेम सेम डिटेल्स को हम एक बार फिर से यहाँ पे मैप कर देंगे। कैसे? सी सिंपली हम वैल्यूज़ के बीच में के सामने दिए गए डबल कोट्स के बीच में जाएंगे एंड देन यहाँ से मैप कर देंगे उस फर्स्ट नेम को स्पेस लास्ट नेम को। तो यहाँ से मैंने उस रजिस्ट्रेंट का नेम ऐड कर दिया है नेम इस वेरिएबल की जगह, यानी कि हमारे टेम्पलेट में इस वेरिएबल की जगह को, इस वेरिएबल को हमने रिप्लेस कर दिया है रजिस्टर करने वाले रजिस्ट्रेंट के नेम से। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट वेरिएबल है वो है मीटिंग नेम। तो हम यहाँ पे इस वेरिएबल के बाद, इस टैग के बाद जाते हैं आगे, लगाते हैं कॉमा एंड देन वापस से एक बार फिर से इस टैग को करते हैं पेस्ट। यहाँ पे वेरिएबल को नेम, वेरिएबल के नेम को हम करते हैं change, colour clean and value को भी हटाते हैं ताकि हम अपने जो वेरिएबल्स है यानी कि मीटिंग अंडरस्कोर नेम, इस वेरिएबल के नेम को यहाँ पे एंटर कर सके, meeting underscore name. And then हम इस मीटिंग नेम के वेरिएबल को रिप्लेस करना चाहते हैं एक वैल्यू से, जो वैल्यू है हमें self motivation and self discipline session. तो वो वैल्यू उस मीटिंग का नेम जो है वो हमें रिसीव हुआ था जूम से आए रिस्पॉन्स में। तो यहाँ पे हमारे पास ये मीटिंग का जो टॉपिक है, जो नेम है, वो यहाँ पे है हमारे पास सेल्फ मोटिवेशन सेल्फ डिसिप्लिन। अब इस सेम नेम को, इस सेम डेटा को हम एक बार फिर से यहाँ पे मैप कर देंगे मीटिंग नेम की जगह पे। तो हम जाएंगे यहाँ पे इन वैल्यूज़ के बीच सामने दिए गए डबल कोट्स के बीच में एंड देन नीचे ड्रॉप डाउन से सिलेक्ट कर लेंगे अपना topic self motivation and self discipline. यानी कि इस टेम्पलेट में हमने मीटिंग नेम का जो वेरिएबल था उसे भी रिप्लेस कर दिया है वैल्यू से, जो कि है उस हमारे मीटिंग का topic self motivation and self discipline.
इसके बाद हमें दिखाई देता है एक और टाइम, एक और वेरिएबल जो कि है डेट एंड टाइम का। तो यहाँ पे वेरिएबल का नाम है डेट अंडरस्कोर टाइम। तो हम फिर से इस इस टैग के बाद लगाएंगे कॉमा, फिर से इस टैग को एक बार करेंगे पेस्ट और यहाँ पे जो टैग का नेम है उसे चेंज करके ऐड मेंशन करेंगे हमारे वेरिएबल का नेम जो कि है date underscore time and then हमारे इस डेट एंड टाइम की वैल्यू जिसे हमने डेट एंड फॉर्मेटर के साथ चेंज किया था। तो याद होगा आपको दोस्तों कि यहाँ पे डेट टाइम फॉर्मेटर से हमने अपने जूम से आए रिस्पॉन्स को, जूम से आई डेट एंड टाइम को जो कि यूटीसी टाइम जोन के हिसाब से थी, उसे चेंज करके अपने एशिया कोलकाता के टाइम जोन पे कन्वर्ट किया था। तो इस सेम डेटा को हम यहाँ पे फिर से एक बार मैप करेंगे इन वैल्यूज़ में। यहाँ डेट टाइम फॉर्मेटर से हम मैप करते हैं इस डेट एंड टाइम को एंड देन कॉमा लगा के एक बार आखिरी हमारा जो यहाँ का टैग है, हमारा आखिरी जो वेरिएबल है जो कि है लिंक का, हमारे जूम मीटिंग के ज्वाइनिंग लिंक का, उससे हम यहाँ पे चेंज करते हैं। तो हमारा जो एक बार टैग, इस टैग को फिर से पेस्ट करेंगे एंड देन वेरिएबल के नेम को रिमूव चेंज करेंगे हम लिंक से, क्योंकि हमारे यहाँ पे इस वेरिएबल का नाम है लिंक एंड देन यहाँ पे वैल्यूज़ को चेंज करेंगे इस मीटिंग के लिंक से। तो मैं यहाँ ड्रॉप डाउन से हम फिर से एक बार मैप करेंगे उस रिस्पॉन्स में मिली हुई हमें उस लिंक को। तो ये है उस मीटिंग को ज्वाइन करने की रजिस्ट्रेशन की लिंक। हम इस सेम लिंक को, इस सेम डेटा को यहाँ पे एक बार फिर से इस टैग में मैप कर देंगे। तो बेसिकली दोस्तों इन वेरिएबल्स को जो हमने ऐड किया था अपने वाटी के टेम्पलेट पे, इन वेरिएबल्स को बदलकर हम जो वैल्यूज़, जो टेक्स्ट यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं उन्हें हमें मैप कर दिया, एंटर कर दिया है इस कस्टम पैरामीटर की फील्ड पे। अब इन सभी टैग्स को, इन सभी वेरिएबल्स को बदलने के बाद हम यहाँ क्लिक करते हैं save and send test request पे and save and send test request पे क्लिक करते ही ये हमें एक रिस्पॉन्स दे रहा है जो कि बता रहा है कि ये जो मैसेज है, ये पूरा मैसेज जो हमने टेम्पलेट पे क्रिएट किया है ये सेंड हो गया है इस व्हाट्सएप नंबर पे। तो चलिए चलते हैं इस व्हाट्सएप नंबर, इस अकाउंट, व्हाट्सएप नंबर के अकाउंट पे और चल के देखते हैं वहाँ पे कि हमें वहाँ पे कोई व्हाट्सएप मैसेज रिसीव हुआ है या नहीं। तो ये हमारे पास ओपन है। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं अभी अभी शिवम करे, यानी कि जो हमारे जूम रजिस्ट्रेंट का नाम था जिसके थ्रू हमने रजिस्टर किया था, जिसकी डिटेल्स एंटर की थी, उसका नेम, साथ साथ Pabbly team is inviting to you to a scheduled meeting and topic self motivation and self discipline, time 27 August 2021 2 PM और साथ में ज्वाइनिंग लिंक। यानी कि जो कस्टम पैरामीटर्स के थ्रू हमने जो वैल्यूज, जो डेटा ऐड, ऐड किया था, एंटर किया था यहाँ पे, वो इस टेम्पलेट के मैसेज के फॉर्मेट पे हमारे यूज़र को एक व्हाट्सएप मैसेज के थ्रू सेंड हो गया है। यानी कि दोस्तों ये जो पूरा ऑटोमेशन हमने सेटअप किया है ये सक्सेसफुली काम कर रहा है। तो एक बार हम इस ऑटोमेशन को फिर से टेस्ट कर लेते हैं कि ये सच में पूरी तरीके से ऑटोमेट ऑटोमेटिकली काम कर रहा है या नहीं। और जो जूम मीटिंग पे हमारे पास जो रजिस्ट्रेंट के लिंक थी इसे एक बार फिर से न्यू टैब में ओपन करते हैं।
एंड देन यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेंट, एक न्यू यूजर की डिटेल्स फिल करके देखते हैं कि उसे ये व्हाट्सएप मैसेज रिसीव होता है या। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने एक नए रजिस्ट्रेंट की डिटेल्स एंटर कर दी है जिसका नाम है नितिन शर्मा और ये है उसकी बाकी डिटेल्स उसके फ़ोन नंबर के साथ। अब यहाँ पर रजिस्टर करके मैं उस जूम मीटिंग के लिए इस यूज़र को रजिस्टर करता हूँ और जैसे ही मैं यहाँ पे रजिस्टर किया इस यूज़र को, मैं चलता हूँ उस व्हाट्सएप नंबर पे, उस व्हाट्सएप अकाउंट पे, और यहाँ देख सकते हैं कि हेलो नितिन शर्मा यानी कि रजिस्ट्रेंट का नाम जिसे अभी-अभी हमने इस जूम मीटिंग के लिए रजिस्टर किया, उसका नाम, Pabbly team is inviting you to a schedule meeting और बाकी सारी डिटेल्स। तो ये ऑटोमेशन दोस्तों सक्सेसफुली काम कर रहा है। अभी-अभी हमने रियल टाइम में भी टेस्ट करके देखा कि जैसे ही हमने अपनी जूम मीटिंग में एक न्यू रजिस्ट्रेंट ऐड किया, ऑटोमेटिकली उसके व्हाट्सएप नंबर पे एक व्हाट्सएप मैसेज सेंड हो गया। तो चलिए एक बार देखते हैं समरी में, एकदम ब्रीफ में, कि इस पूरे ऑटोमेशन को हमने कैसे सेटअप किया। तो सबसे पहले हमने अपने जूम अकाउंट को कनेक्ट किया अपने Pabbly Connect अकाउंट से एक वेबहुक यूआरएल की हेल्प से। उसके बाद हमने अपने जूम अकाउंट में जाके एक टेस्ट रजिस्ट्रेंट क्रिएट किया ताकि उस रजिस्ट्रेंट का डेटा हम Pabbly Connect अकाउंट में कलेक्ट कर सके। उसके बाद जो डेट एंड टाइम हमें जूम ने सेंड की थी मीटिंग की, वो यूटीसी टाइम जोन के अकॉर्डिंग थी। उसे हमने डेट टाइम फॉर्मेटर की हेल्प से अपने इंडियन टाइम जोन जैसे कि यानी कि एशिया कोलकाता में चेंज किया, कन्वर्ट किया, जिसे आप एशिया कोलकाता की जगह अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से किसी और टाइम जोन में भी चेंज कर सकते हैं। एंड देन ये सारा डेटा हमने सेंड किया वाटी को और अपने जो कस्टम पैरामीटर्स थे उसमें रिप्लेस किया हमारे वाटी टेम्पलेट के वेरिएबल्स को, ताकि एक व्हाट्सएप मैसेज हम अपने रजिस्ट्रेंट्स को सेंड कर सके। सिर्फ यही एप्लीकेशंस नहीं दोस्तों, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं और अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी जिस पर क्लिक करके आप इस सेम वर्कफ्लो को अपने Pabbly Connect अकाउंट में क्लोन कर सकते हैं और इस वर्कफ्लो को फ्री में यूज़ कर सकते हैं।
किसी भी तरीके के हेल्प या फीडबैक के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पर या अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं इस लिंक पर। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, ऐसी कुछ ऑटोमेशन और इंटीग्रेशन से रिलेटेड ऑसम वीडियोस के लिए Pabbly हिन्दी को सब्सक्राइब करें। तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू।